Welcome back to your channel dear student. Airforce intake zero one twenty twenty three के लिए अभी से तैयारी शुरू हो गई है और अभी से ही आपको प्रैक्टिस कराया जा रहा है। डेली मॉर्निंग में करंट अफेयर आपको दिया जा रहा है और साथ ही साथ इंग्लिश के क्वेश्चंस आपके सामने लाए जा रहे हैं जो कि प्रीवियस एग्जाम से लिए गए हैं और इसी बेस पे आप के एग्जाम में क्वेश्चंस पूछे जाएँगे। डेफिनेटली ये क्लास नंबर तीसरा है। आइए देखते हैं, यहाँ पर पहला क्वेश्चन आपके सामने है और आज की इस वीडियो को कंप्लीट करने के बाद आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताएँगे कि सर हमारा इतना क्वेश्चन सही हुआ। कल एक डाउट था राहुल का, आई थिंक हमने उनको बताया, आई थिंक राहुल नाम था उनका, अगर मैं नाम भूल रहा हूँ तो सॉरी, बट मैं उनको जानता हूँ चेहरे से और नाम से भी, ठीक है। तो आइए देखते हैं यहाँ पर पहला क्वेश्चन जो है, no sooner did the doctor there sorry enter the house then the patient died. अब आपको बताना है कि इस पूरे सेंटेंस में किस पार्ट में एरर है। No sooner did the doctor enter the house then the patient died. Dear student, एक चीज़ हमेशा याद रखिएगा, आप लिख लीजिए कि नो सूनर के बाद देन का प्रयोग नहीं होता है, T H E N then का प्रयोग नहीं होता है, इसको लिख लीजिए। और इस कंसेप्ट पे आपके Airforce में कईयों बार क्वेश्चन आए हुए हैं। Airforce हुआ, नेवी हुआ, एनडीए हुए, हमेशा क्वेश्चन पूछे जाते हैं। नो सूनर के साथ किसका पेयर होता है? देन का होता है, टी एच ए एन, ठीक ना, टी एच ई एन नहीं होता है, देन पढ़ा जाता है, इसको देन पढ़ेंगे, इसको दैन पढ़ेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर इसका प्रयोग होगा, दैन का प्रयोग होगा। क्लियर। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ लेते हैं डियर स्टूडेंट। अगला क्वेश्चन देखिए बहुत ही बड़ा देखने में है लेकिन एरर बहुत ही छोटा है। अब फाइंड कीजिए कि कहाँ पर एरर है। लिखा हुआ है कि as I prefer coffee than tea, my friends always take the trouble to get me a cup of coffee whenever I visit them. Question बहुत ही बड़ा है, इसी प्रकार से क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछता है और आप देख करके घबरा जाते हैं। ऐसे क्वेश्चंस में खास करके प्रीपोजिशन या छोटे-छोटे एरर आपको देखने को मिलते हैं। उसी प्रकार से यहाँ पर देखेंगे तो ऑप्शन नंबर कौन सा सही है, ए सही है। सर क्या होगा बताइए। देखिए प्रीफर के साथ आई प्रीफर लगा है ना, प्रीफर के साथ हमेशा टू का प्रयोग किया जाता है, प्रीफर के साथ दैन का प्रयोग नहीं किया जाता है। प्रीफर के साथ किसका प्रयोग नहीं किया जाता है, दैन का प्रयोग नहीं किया जाता है। प्रीफर के साथ टू लगता है, प्रीफर के साथ क्या लगता है, टू, टी ओ। तो ऐसे बोलेंगे I as prefer coffee to tea, than tea नहीं बल्कि क्या होगा, टू टी होगा। क्लियर। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। ये वाला क्वेश्चन बताइए किसका किसका सही हुआ। ये वाला क्वेश्चन जो आपके सामने अभी देखिए और बताइए, अगर आपका सही हुआ तो आप कमेंट बॉक्स में बताइए, जय हिंद लिखिए। I asked him where you were but he didn't tell me. I asked him where you were, बताइए।
अब देखिए यहाँ पर ये क्या कह रहा है ना, सेंटेंस ये बहुत ही पेचीदा है, डायरेक्ट इनडायरेक्ट वाला एरर यहाँ पर है। आई आस्क्ड हिम, भाई उससे पूछ रहा है ना, क्या कर रहा है, जब उसे क्या कर रहा है, मैंने उससे पूछा है। यहाँ पर क्या कर रहा है, आई आस्क्ड हिम, मैंने उससे पूछा कि तुम कहाँ थे, है ना, वेयर you were. तो उससे न पूछा, उससे किससे पूछा, हिम से पूछ रहा है। तो हिम का यहाँ पर सब्जेक्ट क्वेश्चन, यहाँ पर हिम का क्या होगा, यू नहीं बल्कि क्या हो जाएगा, ही हो जाएगा। हिम का क्या होगा, ही, और वाज के वर के जगह क्या हो जाएगा, वाज हो जाएगा। I asked him where he was, क्या होगा, वेयर ही वाज, यू नहीं, हिम से ना पूछ रहे हैं, मैंने उससे पूछा, तो क्या होगा, I asked him where he was. Clear. तो यहाँ पर पार्ट नंबर बी में एरर था, यू की जगह क्या होना चाहिए था, ही होना चाहिए था। अब बताइए ये वाला क्वेश्चन बताइए, थोड़ा सा ये इजी है। लिखा हुआ है कि those who are excessively careful for their health are not generally healthy. और बात भी सही है, सही लिखा भी है। लिखा देखिए ज़्यादातर ऐसा होता है कि जो लोग अपने हेल्थ को लेकर बहुत ही ज़्यादा सीरियस होते हैं, भाई हम गर्म पानी पियेंगे, भाई हम सुबह उठेंगे, ये करेंगे वो करेंगे, मतलब हर एक चीज़ फूक फूक के खाते हैं, चेक कर करके खाते हैं, ज़्यादातर वो लोग ऐसे लोग बहुत ज़्यादा बीमार रहते हैं, है ना। आप देखते हैं सड़क के किनारे बच्चे खेल रहे होते हैं, जो ऐसे बच्चे होते हैं उनको जाड़ा गर्मी बरसात कोई बीमारी नहीं होती है, और यहाँ पर फर्श पे टाइल्स पे बच्चे खेल रहे हैं और हमेशा बीमार पड़ रहे हैं, है ना। तो ज़्यादा, अ, हेल्थ के प्रति जो केयर होता है उसकी भी तबीयत कई बार ज़्यादा ख़राब रहती है। तो ये बात सही लिखी गई, लेकिन एरर यहाँ पर ढूंढना है। मुद्दे पाते हैं, ध्यान रखिएगा, केयरफुल के साथ फार का प्रयोग नहीं करते हैं, केयरफुल फॉर देयर हेल्थ नहीं होगा, केयरफुल के साथ आप ऑफ का प्रयोग कर सकते हैं, केयरफुल ऑफ देयर हेल्थ, या कि फिर केयरफुल के साथ अबाउट का प्रयोग कर सकते हैं, ठीक है, केयरफुल के साथ अबाउट का प्रयोग कर सकते हैं। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, केयरफुल फॉर या अबाउट, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ लेते हैं डियर स्टूडेंट। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर लिखा हुआ है कि there is a little change in the patient's condition since he was moved to a special ward in the hospital, no error. बताइए, सेंटेंस बहुत ही बड़ा है और इसमें वाकई में एरर भी आपको ढूंढना एक चैलेंज है, लेकिन ढूंढ करके बताइए जिस कैंडिडेट्स का ये क्वेश्चन सही हो जाएगा वो क्वेश्चन नंबर चौथा है, पांचवा है ना, क्वेश्चन नंबर फाइव लिख के कमेंट करें कि सर मेरा पांचवा क्वेश्चन सही हुआ है। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अगर आपका सही होता है तो डेफिनेटली आपके पास अच्छी जानकारी है इंग्लिश की। जी हाँ, देखिए जब से उसे मूव किया गया, सेंटेंस को समझिएगा, सिंस ही वॉज मूव्ड, ठीक है, सिंस ही वॉज मूव्ड, मूव्ड, जब से उसे मूव्ड किया गया तब से लेकर के अब तक उसके हालात में क्या हुआ है, लिटिल चेंज आया है। तो एक बात समझिएगा, जो सिंस है ना, सिंस तो यहाँ पर सही है, ठीक ना, जब से के सेंस में देखिए सिंस का मतलब होता है ना, सिंस क्या करता है कि पास्ट को प्रेजेंट से जोड़ता है, तो इधर तो पास्ट है लेकिन यहाँ पर प्रॉब्लम है ऑप्शन नंबर ए में, तो देयर इज नहीं होगा बल्कि देयर इज के, इज के जगह पर क्या हो जाएगा, देयर हैज बीन हो जाएगा। क्या हो जाएगा, देयर हैज बीन, There has been a little change, समझ रहे हैं, there has been a little change. Since का काम होता है पास्ट को प्रेजेंट से जोड़ना। क्लियर है, बात समझ में आ गई होगी। आगे बढ़ लेते हैं। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्स जो कि लास्ट है, इसमें इधर आपको बताना है once he have agreed to the proposal there will hardly be anything left to discuss about. बताइए, क्वेश्चन बहुत ही इजी है, बहुत ही ज़्यादा इजी है और इस प्रकार के क्वेश्चन आपके एग्जाम में आ चुके हैं, हूबहू क्वेश्चन आ चुका है। बताइए एरर कहाँ पर है, और पेन उठा करके इसको नोट कर लीजिए अपने नोटबुक में। यहाँ पर देखिए जो डिस्कस लिखा हुआ है ना, डिस्कस के साथ कभी भी अबाउट का प्रयोग नहीं करते हैं, इसको सुपरफ्लुअस बोलते हैं, ब्लेंडर बोलते हैं। बहुत बड़ी गलती हो जाएगी, डिस्कस के साथ कभी भी अबाउट का प्रयोग नहीं करेंगे। डिस्कस का मतलब ही होता है किसी चीज़ के बारे में क्या करना, डिस्कस करना, किसी चीज़ के बारे में डिस्कस करना। तो बारे में का सेंस जो है कि वो डिस्कस के अंदर ही है। जैसे डिस्क्राइब के साथ भी क्या करते हैं, अबाउट का प्रयोग नहीं करते हैं। डिस्क्राइब के भी साथ क्या करते हैं, अबाउट का प्रयोग नहीं करते हैं, और डिस्कस के साथ भी अबाउट का प्रयोग नहीं करते हैं। इस बात को आप नोट कर लीजिएगा। तो आज के लिए फिलहाल इतना ही। आपके कितने क्वेश्चन सही हुए हैं आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा, और बहुत ही जल्द हम क्लासेस भी बढ़ाने वाले हैं और वोकैबुलरी की भी क्लासेस बहुत ही जल्द शुरू होने वाली, साथ ही साथ जीके की भी सीरीज आपके लिए शुरू करने वाले हैं। आप बने रहिए हमारे साथ। कोई भी डाउट हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछें। देखिए जो बच्चे पढ़ने वाले होते हैं डेफिनेटली वो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके क्वेश्चंस के डाउट क्लियर कर लेते हैं। और कुछ ऐसे स्टूडेंट्स भी हैं जो इंस्टाग्राम पे भी मैसेज करके अपने जो डाउट्स है यहाँ से स्क्रीनशॉट लेते हैं और या कि फिर क्वेश्चन को कॉपी करते हैं, वहाँ पर भेज करके पूछ लेते हैं कि सर हमें ये वाला क्वेश्चन नहीं समझ में आया था, आप बता दीजिए। या कमेंट बॉक्स में भी आप क्वेश्चन का नंबर डाल के पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, पाँचवा, छठवां ऐसे आप करके पूछ सकते हैं। ठीक है, आपके लिए इस बार लगना है और तीन महीने का वक्त है हमारे पास और आपके पास, और इस तीन महीने में सभी डाउट्स को क्लियर करके एग्जाम में कॉन्फिडेंस के साथ एग्जाम हॉल में जाना है और क्या करना है, एग्जाम को क्रैक करना है। मिलते हैं फिर अगली वीडियो में डियर स्टूडेंट, तब तक के लिए jai Hind.